बच्चों, class 9th और 10th के अंतर्गत आने आने वाले प्रोजेक्ट कार्य और आंतरिक मूल्यांकन के लिए जो प्रोजेक्ट आपके 30 नंबर के अंतर्गत आएंगे उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे और जानेंगे कि आलेखन कला के अंतर्गत आपको कौन-कौन से प्रोजेक्ट जो है वो बनाने हैं। तो यहाँ पर जो है इन प्रोजेक्ट कार्यों का आंतरिक मूल्यांकन, प्रोजेक्ट कार्य और आंतरिक मूल्यांकन जो है वो विद्यालय स्तर पर ही होगा और ये जो प्रोजेक्ट हैं वो आपको अलग से फाइल में बना करके जमा करने हैं और प्रत्येक जो प्रोजेक्ट है वो 5 अंक का है और 15 अंक जो है वो आपके आंतरिक मूल्यांकन के लिए जो है वो निर्धारित किए गए हैं, जो कि उसके लिए आपकी मासिक परीक्षा भी आयोजित की जा सकती है और उसमें जो है आपका बुद्धि कौशल का परीक्षण भी किया जा सकता है। तो बात कर लेते हैं, चलिए आलेखन कला के अंतर्गत आने वाले जो हैं वो कौन-कौन से प्रोजेक्ट आप बना सकते हैं। 3 प्रोजेक्ट आपको विद्यालय स्तर पर भी मिल सकते हैं या तो फिर आप स्वयं जो है 3 प्रोजेक्ट बना करके तैयार करके जमा कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रोजेक्ट जो आप बना सकते हैं वो है आलेखन की उपयोगिता को रेखांकित करते हुए किसी वर्ग या अथवा आयत में भारतीय पुष्पों के साथ एक मौलिक वस्त्र पर छपाई या टेक्सटाइल की रचना करना। तो यहाँ पर जो है आवश्यक सामग्री जो है हमें जब आप प्रोजेक्ट की फ़ाइल बनाएंगे बच्चों तो इसके लिए आर्ट के जो पेजेस होते हैं उसकी एक फ़ाइल आपको बनानी है और 3 प्रोजेक्ट लगाने रहेंगे। अच्छे से बढ़िया सुंदर सा जो है आलेखन तैयार करना है आपको। तो यहाँ पर जो है आलेखन जो दिख रहा है आप उस तरीके से भी तैयार कर सकते हैं। तो इसमें वर्ग अथवा आयत बनाना है, तो वर्गाकार आकृति भी जान लीजिए आप और आयत के बारे में भी जान लीजिए। तो जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं ऐसी आकृति क्या कहलाती है आपकी, वर्गाकार आकृति कहलाती है, और जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं ऐसी आकृति आपकी आयत कहलाती है। तो इसके अंदर ही आपको जो है आलेखन जो है उसका डिज़ाइन जो है तैयार करना है। अब रही बात भारतीय पुष्प की, तो उसके अंतर्गत आप कमल का फूल भी बना सकते हैं, गुलाब का फूल भी बना सकते हैं, गुड़हल का फूल भी बना सकते हैं। तो इसमें से संबंधित कोई से भी फूल बना करके टेक्सटाइल डिज़ाइन जो है की रचना आपको करनी है। तो यहाँ पर देखिए वर्ग में वर्गाकार आकृति बना करके जो है आमने सामने की भुजाएं बराबर हैं तो वैसा बना करके आपको बनाना है। चित्र ध्यान दीजिएगा, सबसे विशेष बात बच्चों कि 15 सेंटीमीटर से छोटा चित्र नहीं होना चाहिए। 15 सेंटीमीटर या 15 सेंटीमीटर से बड़ा ही आप चित्र ड्रा करिएगा। तो यहाँ पर जो है आपने सबसे पहले आयत बना लेना है, उसके बाद फूल बना करके और उसमें जो है आलेखन के डिज़ाइन या टेक्सटाइल डिज़ाइन आप बना सकते हैं, कलर कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है इसे आप अपनी मर्ज़ी से भी बना सकते हैं, कोई सा भी डिज़ाइन दे सकते हैं, जैसे कि पहले की वीडियो उसमें बताया जा चुका है। अगर आपने अभी तक वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो चैनल की class 10th और class 9th art की जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देखिएगा, उसमें वीडियो डली हुई है, उसके अनुसार आप अपना आलेखन तैयार कर सकते हैं। फिर इसके बाद अब यहाँ पर जो आवश्यक सामग्री सबसे पहले आप लिखिएगा, उसमें पेंसिल, कागज़, रबड़, स्केल आदि जो है ये आपका डिज़ाइन के लिए जो है आवश्यक सामग्री हो गया।
सावधानियाँ तो है तो इसमें पहले आउटलाइन देना है, पेंसिल को ज़्यादा रगड़ कर नहीं चलाना है, साथ ही चित्र जो है होना चाहिए आपका स्वच्छ हो एवं साफ़ सुथरा जो है वो बना होना चाहिए। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका ये प्रोजेक्ट आप तैयार कर सकते हैं। यह प्रोजेक्ट बच्चों आपके निर्धारित सिलेबस के अंतर्गत है, तो इसको आप बना करके जमा कर सकते हैं। तो आज की वीडियो क्लास में बस इतना ही। अगर पढ़ाना पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही बच्चों बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में जिसमें हम नेक्स्ट जो आपका प्रोजेक्ट है उसके बारे में चर्चा करेंगे, देखेंगे उसमें क्या बनाना है।